किसी भी इकोनॉमी की ग्रोथ के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है उस देश के रिसोर्सेस। इंडिया के अंदर भी अलग-अलग रिसोर्सेज हमारे देश की इकोनॉमी को और आगे ले जाने में हेल्प कर सकते हैं। इसका एग्जांपल देता हूं, सऊदी अरेबिया का सबने नाम सुना है। जैसे ही सऊदी अरेबिया के अंदर ऑयल एक्सप्लोरेशन हुआ, तेल के कुएं मिलने से रातों रात सऊदी अरेबिया की हालत बदल गई and it is amongst one of the richest countries now. India में भी अगर ऐसा ही कोई रिसोर्स मिलता है तो हमारी इकोनॉमिक पोजीशन को काफी इंप्रूवमेंट मिलेगी। अभी कल परसों में ही खबर आई थी कि राजस्थान के अंदर लिथियम रिजर्व्स मिले हैं। हालांकि GSI, geological survey of India ने कहा कि यह खबर झूठी है, बेसलेस है और कोई लिथियम रिजर्व इतने बड़े लेवल पर राजस्थान में जो, जो बोला जा रहा था ना बम्पर लेवल पर है, थोड़ा बहुत मिल सकता है बट इतने महा लेवल पर नहीं है जितना न्यूज में दिखाया जा रहा है। वो इंडियन मीडिया की आदत है थोड़ा बड़ा चढ़ा के दिखाने की। बट हाँ, इस बारी ONGC, oil and natural gas corporation, जो भारत सरकार की एक पीएसयू है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, उनके द्वारा एक रिलायबल इंफॉर्मेशन पास ऑन की गई है कि oil and gas reserves मिले हैं मुंबई ऑफशोर यूनिट में। And this is a momentous achievement, एक बहुत बड़ा, एक बहुत ही महान अचीवमेंट है ONGC के द्वारा ये ऑयल फील्ड्स डिस्कवर करना। तो कहां मिले हैं? इंडिया के अरेबियन कोस्ट के पास, मुंबई के कोस्ट के पास ऑफशोर फील्ड्स के अंदर। ऑफशोर और ऑनशोर फील्ड्स में ऑयल एक्सप्लोरेशन किया जाता है, ऑयल ढूंढा जाता है। अभी फिलहाल इसका डिटेल असेसमेंट चल रहा है, बहुत जल्दी डायरेक्टरेट जनरल ऑफ हाइड्रोकार्बन्स के साथ सारी जानकारी जारी की जाएगी। ONGC के डायरेक्टर सुषमा रावत जी के द्वारा कहा गया है कि ये इंडिया की डिपेंडेंसी दूसरे देशों से ऑयल और गैस के ऊपर जो इंपोर्ट होता है, जो हम सऊदी अरेबिया से करते हैं, अलग-अलग देशों से करते हैं, इराक से करते हैं, वो कम हो जाएगी, क्योंकि अब आत्मनिर्भर बनेगा भारत, वो भी ऑयल और नेचुरल गैस के एरिया के अंदर। This discovery is a very big achievement. और ऐसे ही हम अगर और भी ऑयल और गैस इंडिया में ही एक्सप्लोर करते हैं तो दूसरे देशों पे आत्मनिर्भरता हमारी कम होगी, रिलायंस कम होगी और हमारे देश में ग्रोथ काफ़ी हो सकेगी। अब इंडिया के अंदर कई सारे ऑयल प्रोडक्शन सेंटर हैं, चाहे वो राजस्थान के रेगिस्तान में हो, गुजरात के मेहसाना, अहमदाबाद, अंकलेश्वर के अंदर हो, कैम्बे, खंबात बेसिन के अंदर, मुंबई ऑफशोर यूनिट, कराईकल हमारे इंडिया के ईस्टर्न कोस्ट पर, इसके अलावा ईस्टर्न ऑफशोर राजामुंद्री, उसके अलावा त्रिपुरा, असम, नुमालीगढ़ एंड बोकारो, यहाँ पर गैस मिलती है, ऑयल और गैस का प्रोडक्शन होता है। तो इंडिया में ये सारे एरियाज है जहां पर oil and natural gas normally मिलती है। इन सारे जियोलॉजिकल एरियाज के अंदर नेचुरली ऑयल और गैस एक ही सीम से पाए जाते हैं, एक ही माइन से पाए जाते हैं। ऐसा नॉर्मली होता है कि जहां पर ऑयल जैसा हाइड्रोकार्बन प्रेजेंट है ना, तेल है, क्रूड ऑयल, कच्चा तेल, वहां पर गैस भी होती है। और ये बनता कैसे है? मिलियंस ऑफ ईयर्स, लाखों सालों में जो फॉसिल्स के ऊपर, हम जैसे इंसान, हम जैसे जानवर, पेड़ पौधों के ऊपर high heat and high pressure बनने से इनका इस तरीके से हाइड्रोकार्बन में कन्वर्जन होता है। अब आज़ादी के बाद से भारत सरकार कई सारी पॉलिसीज लेकर आई है। हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन में ऑयल गैस ऐसे अलग-अलग केमिकल्स, अलग-अलग आपके पार्ट्स आते हैं। हाइड्रोकार्बन्स में बेसिकली ऑयल और नेचुरल गैस आता है और हाइड्रोकार्बन से जुड़ी हुई पॉलिसी सरकार की कई बार बदली है। लेटेस्ट पॉलिसी के बारे में भी बताऊंगा मैं आपको, जिसकी वजह से ये चीज पॉसिबल हो पाई है। ऑयल और गैस एक्सप्लोर कर पाना, ढूंढ पाना मुंबई के अंदर पॉसिबल हो पाया है। और इसी तरीके से इंडिया अगर और जगहों पे जाके एक्सप्लोर करेगी तो इंडिया का ऑयल एंड गैस प्रोडक्शन बढ़ेगा, दूसरे देशों से खरीदना नहीं पड़ेगा। बट यहाँ पर एक और व्यू पॉइंट समझो कि अब हम रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ ज्यादा फोकस कर रहे हैं। हमने इनफैक्ट 2030 में जो Modi ji conference of parties नाम की एक मीटिंग में गए थे, United Nation Framework Convention of Climate Change के तहत, जो हर साल होती है, जो यूके के अंदर ग्लासगो के अंदर मीटिंग हुई थी, उसमें प्रधानमंत्री ने यह प्रॉमिस कर दिया कि इंडिया 2030 तक 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी प्रोड्यूस करेगा। 2022 तक हमें 175 गीगावाट करनी थी एंड 2030 तक 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी। 150 गीगावाट की अभी प्रोडक्शन कैपेसिटी बिल्ड हो गई है। तो हम फोकस शिफ्ट कर रहे हैं अपना ऑयल एंड नेचुरल गैस से रिन्यूएबल एनर्जी की ओर। तो एक व्यू पॉइंट तो मेरा ये भी है कि हम जैसे जैसे ऑयल एंड नेचुरल गैस से दूर जा रहे हैं बाकी एरियाज की तरफ, तो ऐसी discoveries बेमानी होती जा रही हैं। हाँ, ये अच्छा रहेगा कि अगर जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस होती है रिन्यूएबल एनर्जी से थ्रू, रिन्यूएबल एनर्जी के द्वारा, अगर वो सस्ती हो जाती है तो मैं मानता हूं इंडियन इकॉनमी को काफ़ी फर्क पड़ेगा, काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। जहां पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को अगर बढ़ावा मिलता है तो, रिन्यूएबल एनर्जी को, सोलर पैनल्स को बढ़ावा मिलता है तो उससे हम अपनी बिजली की ज़रूरतें पूरी कर सकते हैं। तो एक व्यू पॉइंट ये भी कहता है that it's not such a big deal. अभी तो बड़ा तब होगा जब हम अपने रिन्यूएबल एनर्जी के सपने को पूरा कर पाएंगे, सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी और उसके साथ साथ आपका न्यूक्लियर एनर्जी को बढ़ावा देकर। ये एक चीज खुशखबरी के तौर पे इसलिए भी लीजिए, ओपेक प्लस, ओपेक कंट्रीज का नाम सुना है? Oil producing and exploring countries, वो देश जो कि ज्यादा ऑयल प्रोडक्शन करते हैं, मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज मोस्टली। अब इन देशों ने कहा है कि हम ऑयल आउटपुट कट, मतलब जितना तेल निकाल रहे हैं ना तेल के कुएं से, वो कम कर देंगे। ओहो, तेल के कुएं से तेल का उत्पादन कम करोगे तो इंपैक्ट क्या पड़ेगा? इंपैक्ट ये पड़ेगा कि वो महंगा होने लगेगा। जहां पर किसी चीज की सप्लाई कम होती है, डिमांड ज्यादा है, जिस चीज की महंगाई बढ़ने के चांसेस किस वजह से होते हैं, क्योंकि उसकी मांग ज्यादा है और उसकी आपूर्ति कम है, डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है। जब ऑयल प्रोडक्शन कम करेंगे तो डिमांड बढ़ेगी, सप्लाई उतनी बढ़ नहीं रही है, तेल की कीमतें बढ़ेंगी, तो वहां से महंगा तेल खरीदते हैं, इससे अच्छा अब इंडिया में ही हम प्रोड्यूस कर पाएंगे। उसके अलावा रशिया से हमने बम्पर ऑयल परचेज किया है 2022 में, 10 गुना ज़्यादा जितना नॉर्मली परचेज करते थे, वो भी डिस्काउंटेड कॉस्ट पे। बट अब ये भी शॉर्ट लिव्ड था। पता क्या हो रहा है, अब रशिया इंडिया को जो ऑयल सप्लाई करता था वो धीरे धीरे मूव कर रहा है चाइना की ओर। देखिए रशिया के साथ दिक्कत यह है, रशिया ना डॉलर में पेमेंट नहीं ले सकता, और हम, हमारे पास रशिया की जो रूबल करेंसी है वो है नहीं पेमेंट देने के लिए। हमारे पास है खरा खरा पाँच सौ हज़ार दो, पाँच सौ और दो हज़ार का गांधी जी वाला नोट। और जब हमारे पास ये करेंसी है उस केस में हम तो रशिया को यही बोलेंगे कि आप हमसे पेमेंट लो तो इसमें लो, हम इसी में दे सकते हैं। रशिया कह रहा है आप हमें रुपए दे जा रहे हो, दे जा रहे हो, हमारे तिजोरियों में रुपए भरे पड़े हैं, हम क्या करेंगे आपसे रुपए खरीद के, हमें तो इतनी आपसे चीज़ें इंपोर्ट भी नहीं करनी होती इंडिया से, बल्कि बल्कि रशिया ही है जो अलग-अलग चीज़ें आपको एक्सपोर्ट करता है। हम आपको वेपन्स बेचते हैं, हम आपको तेल बेचते हैं। तो इंडिया तक अभी जो सस्ता तेल आ रहा था वो अब चाइना की तरफ जा रहा है, तो वहाँ से जो आता हुआ तेल था वो भी कम हो गया। उस सिचुएशन में ऐसे दो ऑयल के सीम्स मिलना, रिजर्व मिलना बहुत बड़ी बात है। इनका नाम रखा गया है, पहला है आपका मूंगा और दूसरा है आपका अमृत। ये थोड़ा डिफिकल्ट नाम है, उनको सिंप्लीफाई करने के लिए अमृत और मूंगा के नाम से बुलाया जा रहा है। ये ओपन एक्रिएज लाइसेंसिंग पॉलिसी के तहत अब इसको एक्सप्लोर किया जाएगा, इसका फ़ायदा लिया जाएगा। ये बहुत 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 पॉजिटिव चीज़ है क्योंकि 80% हमारी ज़रूरतें ऑयल एंड नेचुरल गैस की बाहर से इंपोर्ट करके ही पूरी होती हैं, तो हमारा पैसा बचेगा। एक अकाउंट, एक इकोनॉमिक्स में अकाउंट होता है जिसका नाम है balance of payment. Balance of payment बहुत सिंपल अकाउंट है, हर देश को बनाना होता है, जिसमें साल भर में जो उसने बाहर से सामान इंडिया में खरीदा है जिसके बदले पैसे दिए हैं, और इंडिया से सामान जो बाहर बेचा है जिसके बदले पैसे कमाए हैं, उसका बैलेंस बैलेंस ऑफ पेमेंट में लिखा जाता है। मतलब इंडियंस के बीच में और फॉरेनर्स के बीच में जो भी ट्रांजैक्शंस हुई हैं, पैसे का लेन देन हुआ है, उसका रिकॉर्ड। अब उसमें दो टाइप के अकाउंट होते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट में। एक होता है करंट अकाउंट। करंट अकाउंट मतलब जो आपकी शॉर्ट टर्म जरूरतों से जुड़ा हुआ हो, एक होता है करंट अकाउंट। और दूसरा होता है आपका कैपिटल अकाउंट जो आपकी लॉन्ग टर्म जरूरतों से जुड़ा हो, लॉन्ग टर्म जरूरतों से। अब जो करंट अकाउंट है उसके अंदर गुड्स, वस्तुओं का ट्रेड, जैसे पेन का ट्रेड, सर्विसेज जो doctors, lawyers, teachers service provide करते हैं, primary income, profit, interest, dividend उसका हिस्सा होता है, एंड फाइनली ट्रांसफर्स मतलब गिफ्ट, डोनेशन और रेमिटेंस, जिसमें बदले में कुछ एक्सपेक्ट नहीं किया जाता, ये सब करंट अकाउंट में आता है। करंट अकाउंट शॉर्ट टर्म के ट्रेड को, व्यापार को देखता है। अब इसी में जब हम शॉर्ट टर्म में एक साल के अंदर तेल खरीदते बेचते हैं, राइट, हम बाकी कंट्री से जैसे चाइना से इलेक्ट्रॉनिक्स खरीदते हैं, फार्मास्यूटिकल दवाइयाँ खरीदते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स खरीदते हैं, बहुत कुछ खरीदते हैं, गोल्ड खरीदते हैं, तो हमारे ऊपर ना बोझ ज़्यादा पड़ रहा है, मतलब आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, मतलब ज़्यादा पैसा बाहर देना पड़ रहा है और बाहर से कमाई हो रही है कम। ये सस्टेनेबल है क्या? डू यू थिंक? आप कमा कम रहे हो बाहर से और खर्च ज़्यादा रहे हो, is this even sustainable? No.
और हमारी 80% ऑयल और गैस की जरूरतें ही ऐसी ही पूरी होती हैं कि बाहर से खरीद कर, क्योंकि इंडिया में इतना प्रोडक्शन होता नहीं है। पर अब इंडिया में अगर प्रोड्यूस किया जाएगा तो सस्ती कीमतों पे तेल अवेलेबल होगा। वैसे भी इंटरनेशनल मार्केट में 75 डॉलर पर बैरल का बिक रहा है और संभावना है, चांसेस है कि आने वाले टाइम में इससे ऑयल की कीमतें और गैस की कीमतें और कम होंगी, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट, मार्केट में तो कीमतें फ्लक्चुएट कर रही हैं कई सारे जियोपॉलिटिकल रीजन जैसे यूक्रेन रशिया वॉर की वजह से। तो इसमें चेंज आ जाएगा और बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट होगा इंडिया के बैलेंस ऑफ पेमेंट पोजीशन में। तो इसलिए इट्स अ बिग अचीवमेंट। समझे इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस क्या था इसका। तो इंडिया अपने हाइड्रोकार्बन रिसोर्सेज को बढ़ावा देने के लिए बहुत कुछ कर रही है। अलग-अलग प्राइवेट कंपनीज को मौका दिया जाता है ऑयल एक्सप्लोरेशन का, कि वो अपनी टेक्नोलॉजी का, अच्छी टेक्नोलॉजी का यूज करके ऑयल एक्सप्लोर करेंगे, जो कि हमारे देश के डोमेस्टिक प्रोडक्शन को बढ़ाएगा और इंडिया के दूसरे देशों के ऊपर डिपेंडेंसी कम करेगा। इंडिया का सबसे बड़ा oil and gas producer ONGC, oil and natural gas corporation, सरकारी कंपनी है, उसने इंडिया के अनटैप्ड पोटेंशियल को खोजने का पूरी तरह ठान रखा है। उन एरियाज के अंदर जहां पे रिसोर्सेज आज भी पूरी तरह हमने टैप नहीं करे हैं, यूटिलाइज नहीं करे, वहां पे भी सर्वेलेंस करते हैं। ये ना सोनार टेक्नोलॉजी, लिडार टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं, एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं, रिसोर्स सैटेलाइट, कार्टोसैट, अलग-अलग सैटेलाइट्स का यूज करते हैं ये देखने के लिए कि किसी तेल के कुएं में कितना तेल है, सब्सटैंशियल अमाउंट है या नहीं है। बहुत सारी ऐसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि इंडिया के अनटैप्ड पोटेंशियल को हम रियलाइज कर सकें। So we are proud of our ONGC। और धीरे-धीरे ऐसे ही ONGC OALP, जो ओपन, ओपन लाइसेंसिंग पॉलिसी है, ओपन एक्रिएज लाइसेंसिंग पॉलिसी के तहत बढ़ावा दे रहा है। तो अब बॉम्बे हाई, जो मुंबई हाई फील्ड्स कहा जाता है, जो ONGC की सबसे पुरानी तेल के फील्ड्स में से एक है, जो 1974 से लगभग 50 साल से चल रहा है अरेबियन सी के अंदर, इससे हम ज्यादा से ज्यादा ऑयल एंड गैस प्रोड्यूस करके अपने देश की जरूरतों को पूरा करेंगे। इस बात को याद रखिएगा, जिससे हमारे देश की प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। भारत सरकार ने अब तक एक नई पॉलिसी को शुरुआत दे चुकी है। भारत सरकार एक नई पॉलिसी को शुरू कर चुकी है। 2016 में भारत सरकार हेल्प नाम की पॉलिसी लेकर आई, पुरानी पॉलिसी नेल्प को पीछे छोड़कर। HELP is the latest, latest policy. अब हेल्प का मतलब है hydrocarbon exploration and licensing policy. Hydrocarbon, petrol, diesel, gas, इनके एक्सप्लोरेशन का काम करते हैं। पहले से रूल्स आसान कर दिए हैं, टैक्स में छूट दी है। अब ये बोल दिया है कि जो कंपनी ऑयल और गैस का प्रोडक्शन करती है मार्केट में किस रेट पे बेचेगी वो खुद डिसाइड करेगी, ताकि सरकार दुगना कर सके ऑयल एंड गैस के प्रोडक्शन को। 2016 में टारगेट रखा था 2022-23 तक का कि oil and gas production double करना है, बट ये धीरे धीरे ही इंप्रूव होगा। अब आप क्या है, किसी भी कुएं में, तेल के कुएं से अगर ऑयल एक्सप्लोर कर रहे हो और वहां पे गैस निकलती है, पहले क्या होता था, अगर ऑयल एक्सप्लोर करने का लाइसेंस है तो सिर्फ ऑयल निकाल सकते हो, चाहे गैस वेस्ट हो रही हो, चाहे सारी हवा में उड़ जाए, आपको परमिशन नहीं थी कि गैस भी एक्सप्लोर कर सकते थे। ये कितना दकियानूसी कॉन्सेप्ट रहा होगा, कितना आर्काइक लॉ रहा होगा कि मैंने तेल की खुदाई करी, तेल निकला, साथ साथ गैस भी निकल गई, मैं गैस नहीं यूज कर सकता, वेस्ट हो जाए मैं नहीं यूज कर पाऊंगा। बट अब एक लाइसेंस से आप gas, oil, coal bed, methane सब यूज करो, प्रोडक्शन करो, देश की मदद करो, ठीक है ना। पहले अलग अलग लाइसेंसेस चाहिए होते थे और कॉस्ट भी फिर ज्यादा पड़ती थी क्योंकि अलग अलग लाइसेंस का अलग अलग खर्चा उठाना पड़ेगा। अब क्या है कि सिंगल लाइसेंस में आप सब कुछ ले सकते हो, ये बेनिफिट है। यूनिफॉर्म लाइसेंसिंग पॉलिसी आ गई है। हेल्प जो है वो रेवेन्यू शेयरिंग मॉडल पे काम करता है। कुछ पैसा सरकार रखेगी रेवेन्यू का जो कमाया है तेल और गैस बेचकर, कुछ पैसा प्राइवेट कंपनी रखेगी। पहले था प्रॉफिट शेयरिंग मॉडल, जहां पर ये oil and natural gas companies जो है जो तेल निकालती थी वहां पर प्रॉफिट शेयर करती थी, गोल्ड प्लेटिंग की जाती थी प्रॉफिट की, झूठे आंकड़े दिखाए जाते थे जिस वजह से काफी डिले हो जाता था, डिस्प्यूट हो जाते थे गवर्नमेंट और प्राइवेट कंपनीज के बीच में जो तेल एक्सप्लोर कर रहे हैं, जमीन से तेल निकाल रहे हैं। और अब open acreage licensing policy regime की शुरुआत हुई है। एक ऐसा सिस्टम शुरू हुआ है, मान लीजिए मेरी अपनी कंपनी है, तेल के कुओं में जा जाकर मैं एक्सप्लोरेशन करता हूं कि यहाँ पे ऑयल है या नहीं है, और मुझे पता चला, सॉलिड बेट मिली कि यहाँ पर थाउजेंड्स ऑफ टन्स ऑयल है। मैंने कहा यहाँ पे मैं ऑयल एक्सप्लोरेशन करूंगा, सरकार के पास गया, गवर्नमेंट मुझे दीजिए licence, I will explore oil here. Government कहेगी ठीक है, ऑयल एक्सप्लोरेशन करना है कर लीजिए, एक काम करते हैं पहले बाकियों से पूछ लेते हैं कि आपने जितना कॉस्ट कोट करी है, कि जैसे 100 करोड़ में आप कह रहे हैं कि आप यहाँ पर तेल निकालेंगे, अब हम बाकियों से पूछ रहे हैं कि कोई 100 करोड़ से कम में भी निकालने तैयार है। मान लो कोई पार्टी कहती है कि मैं 95 करोड़ में टेंडर पूरा करने के लिए तैयार हूं, ठेका लेने के लिए तैयार हूं, तो हम अपना नुकसान क्यों करें, हम 5 करोड़ वेस्ट क्यों करें, हम तो उनको देंगे। तो गवर्नमेंट कहती है कि प्राइवेट कंपनीज खुद से प्रपोजल लेकर आ सकती हैं। पहले गवर्नमेंट सिलेक्ट करती थी, अब प्राइवेट कंपनीज खुद से प्रपोजल लेकर आएंगी ताकि जल्दी से जल्दी हमारे देश के अंदर ऑयल एक्सप्लोरेशन हो, जरूरतें पूरी हो हमारी। तो नेल्प की दकियानूसी पॉलिसीज को जो आर्केइक हो गई थी इंप्रूव करके अब हेल्प लाया गया है। और अब बेसिकली सरकार आपको मौका देगी एक्सप्लोरेशन का, जब बाकी सब रिफ्यूज कर देंगे कि वो नहीं एक्सप्लोर करना चाहते, तो आपको टेंडर मिल जाएगा। है ना अच्छी पॉलिसी। तो काफी सारे ऐसे फर्क है हेल्प और नेल्प के अंदर, आप ये भी देख सकते हैं, एक स्लाइड भी आपके लिए इंक्लूड करी है, इसका चाहे तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। बाकी आज के सेशन में जुड़ने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
आप मुझसे मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे, बॉटम पे आप देख भी रहे होगे वसु कटारा study iq, इस पे मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। आप जरूर से हमारे ये साथ UPSC की प्रिपरेशन कर सकते हैं, जहां पे मैं जीएस पेपर 3 इकोनॉमिक्स पढ़ाता हूं आप सबको। रिसोर्सेज का टॉपिक भी हमारे सब्जेक्ट में ही आता है, इकोनॉमिक्स में और ज्योग्राफी दोनों में ओवरलैप रखता है। प्रीलिम्स मेंस Interview की तैयारी आपको हम UPSC की करवाते हैं। बैच 4 बैच 5 इस टाइम पे लॉन्च हो चुके हैं UPSC 2024 के। सिमिलरली हमारा 2024 और 2025 का, अगर आपका सपना 2024 का एग्जाम देना है और एग्जाम क्लियर करना है by learning from the best faculties, आप studyiq पर वीडियोस देखिए हमारी यूट्यूब पर, आपको पता चलेगा टीचर्स एक्चुअली बहुत क्वालिटेटिव हैं, बहुत अच्छा कंटेंट है, अच्छे से पढ़ाएंगे और आपका एग्जाम क्लियर करने का सपना पूरा होगा, जो कि हर टॉपर के द्वारा कहा जाता है जो हमसे पढ़ते हैं। आपके साथ भी हम पूरा हार्डवर्क करेंगे, मेहनत की गारंटी हमारी और सक्सेस तुम्हें लानी है। तो आप हमारे साथ एडमिशन लेकर लाइव क्लासेस में, रिकॉर्डेड लेक्चर्स में, prelims test series, mains test series, daily answer writing practice program, इन सब में जुड़ सकते हो। मैं आपको बाकायदा आंसर राइटिंग सिखाऊंगा, इकोनॉमिक्स पढ़ाऊंगा। ये कोर्स 29,999 का अवेलेबल है अगर आप Vasu live admission discount code use करते हैं। ज़्यादा महंगा नहीं है। अगर आप प्रीलिम्स मेंस की तैयारी का सोच रहे हो, Interview की प्रिपरेशन भी हो जा रही है, बुक्स भी आपके घर पे आएंगे, पाँच छः हज़ार की तो बुक्स की कॉस्ट हो गई, अलग से मार्केट में लेने जाओगे it will cost you five to six thousand rupees, 17 different subjects related books, it's expensive you know. Recorded lectures, अच्छा प्रीलिम्स जो क्लियर करता है उसको मेंस मेंटरशिप के लिए दिल्ली एनसीआर में बुलाया जाएगा, वरना ऑनलाइन क्लासेस भी दी जाएंगी ताकि पूरी तरह ग्रूम कर सकें for success, for sure shot success. NCERTs की तैयारी कर रहे हो तो अभी बिल्कुल शुरुआत करिए, तो सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी भी हमारे लाइव बैच में जुड़ के आप कर सकते हो। 100 डेज का बैच है, 1499 रुपीज़, 3-4 महीने का बैच है सिर्फ 1500 रुपये में। सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास की सारी एनसीईआरटी कवर कराई जाएंगी, science and tech, polity, history, economics सारी, ठीक है ना। तो इसका फायदा लीजिएगा। बाकी अगेन मैं फाइनली आपको बता देता हूँ, आप मेरे साथ मेरे टेलीग्राम पे कनेक्ट हो जाइएगा, that is Vasu Katara study I Q, ताकि रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें आपको हमारे अलग-अलग सेशंस की। मेरा achieve Vasu Katara study I Q group है अचीव UPSC के नाम से, और मेरा Instagram Vasu dot Katara at the rate study I Q dot com है। ये मेरी ईमेल आईडी है, इंस्टाग्राम है वसु डॉट कटारा, ठीक है ना, सेम नाम है तो कंफ्यूज ना हो लोग। वसु डॉट कटारा से मैं इंस्टाग्राम पे मिलूंगा, ईमेल में है Vasu dot Katara at the rate study I Q dot com, इसका फायदा लीजिएगा। Thank you, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं बस यही चाहूंगा कि इन रिसोर्सेज का सही इस्तेमाल हो, करप्शन में ना इन्वॉल्व हो बिल्कुल भी, और हमारे देश की प्रगति में ये एक बहुत ही ज़्यादा सार्थक चीज़ बन सके। It can become instrumental and helpful in the development of our country. इस सेशन को जरूर से लाइक करिएगा। Thank you, good luck, जय हिंद, जय भारत। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, गुड लक।